Hello and welcome to great online academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज का जो हमारा लेक्चर है वो है later Vedic period. Later Vedic period की शुरुआत early vedic period के एंड के साथ हो जाती है। early vedic period के बारे में सभी चीज़ें लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस की हैं। अगर later vedic period को आप लोग अच्छे से समझना चाहते हैं, अगर आप इनके रिलेशन को जानना चाहते हैं किस तरीके से later vedic period में early vedic period के मुकाबले मॉडर्नाइजेशन होता गया, ऐसी क्या चीज़ें थी later vedic period में, आज के समय में यही कहा जाता है कि later vedic period एक ऐसी सभ्यता थी, इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो 2000 सालों से चली आ रही हैं। उसमें कुछ ऐसी बुराइयां हैं जो ऐसी थी कि उनको जो पावरफुल लोग हैं वो लगातार अपनाते गए, और जो गरीब और अमीर का डिफरेंस है या जातियों का जो डिफरेंस है वो किस तरीके से बढ़ता गया। देखिए, later vedic period को हम लोग दो पार्ट में डिस्कस करेंगे, क्योंकि later vedic period एक बहुत ही लंबा टॉपिक है और इसको अगर हम लोग पार्ट वाइज डिस्कस करेंगे तभी आपको समझ में आएगा। पहले पार्ट में हम लोग ये सारी चीज़ें देखेंगे जिसमें हम लोग को समझ में आएगा कि आर्यंस early vedic period के मुकाबले अगर later vedic period में देखें तो बिल्कुल ही अलग हम लोग को आर्यंस दिखाई देते हैं। उनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर अलग हो जाता है, उनका जीने का तरीका अलग हो जाता है, उनके सोचने का तरीका भी अलग हो जाता है। आर्यंस इस वक्त काफ़ी मॉडर्नाइज हो चुके थे। अब वो सिर्फ कल्याणकारी तरीके से जो जीवन में उनका पहले का जो rig veda में डिस्क्रिप्शन है आर्यंस का कि वो बिल्कुल ही देव पुरुष हैं और कल्याणकारी भाव से वो लोग जीते हैं, उनका उद्देश्य है संस्कृत सिखाना। ये सारी चीजें आगे चल के later vedic period में हम लोग को नहीं दिखाई देती हैं। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे painted greyware culture. Painted greyware culture का मतलब है जो भी हमारे मिट्टी के बर्तन हैं वो ग्रे पेंटिंग से रंगे होते थे। इसी के साथ साथ वर्ल्ड में अगर हम लोग देखें तो रेड वेयर कल्चर भी चल रहा था, जिसमें जो मिट्टी के बर्तन हैं उनको रेड कलर से रंगा जाता था। तो ये दोनों चीज़ें आज भी इंडिया में देखने को मिलती हैं। इतनी ही चीज़ें आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे later vedic period में पोजीशन ऑफ वुमेन किस तरीके से जो वुमेन्स की पोजीशन वो लोअर होती गई और वुमेन्स को कम इज्जत दिए जाने लगी। आज के सोसाइटी में अगर आप लोग देखें तो वुमेन्स के खिलाफ जो भी गलत चीज़ें होती हैं वो सारी की सारी later vedic period से ही स्टार्ट होती है, बल्कि early vedic period में सभी चीज़ें बहुत ही अच्छी थी वुमेन्स के प्रति। ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद हम लोग नेचर ऑफ रिलीजन को भी देखेंगे, किस तरीके से later vedic period का जो नेचर ऑफ रिलीजन वो अलग है early vedic period से। फिर हम लोग यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इन तीन वेदास के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेम इसी तरह हम लोग डिस्कस करेंगे ब्रह्मणास एंड अरण्यकास एंड उपनिषद के बारे में। अगर आप इंडियन हिस्ट्री को समझना चाहते हैं तो जो भी रिलीजियस टेक्स्ट हैं, जो भारतीय संस्कृति है वो वहीं से उपजी है।
सभी रिलीजियस टेक्स्ट इंडियन हिस्ट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और किसी भी competitive exams में यहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे इन सात टॉपिक्स को। तो एक एक टॉपिक को हम लोग बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, एक एक चीज़ों को मैं क्लियरली बताऊंगा। अगर आप नोट्स बनाना चाहते हो तो आप नोट्स बनाते हुए चलिए। चलिए तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं later vedic period का जो मैप है वो कहाँ से स्टार्ट होता है। हम लोग ने early vedic period में ये डिस्कस किया था कि जो आर्यंस है वो सप्त सिंधु प्रदेश में रहते थे। सप्त सिंधु प्रदेश के बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया था। जो पंजाब की पांच नदियां हैं, सिंधु नदी एंड सरस्वती नदी, इससे घिरा हुआ जो एरिया था उसी को कहते थे सप्त सिंधु प्रदेश। अब जब later vedic period स्टार्ट होता है हजार बीसी के आसपास, आर्यंस सप्त सिंधु प्रदेश से आगे बढ़ते हुए यूपी और बिहार के साइड बढ़ जाते हैं। अब धीरे धीरे इधर की जो भूमि है वो भी काफी उपजाऊ पाई जाती है, इसलिए आर्यंस यहाँ पे बसना स्टार्ट कर देते हैं। और यहाँ पे बसते ही उन्होंने लैंड को ऑक्यूपाई करना स्टार्ट किया और धीरे धीरे जो उनका जन मॉडल था, जब वो लोग लोगों पे राज करते थे, अब वहां से जनपद मॉडल आ गया। अब आर्यंस जो है अब एक एरिया पे राज करने लगे। तो आर्यंस के मूवमेंट के साथ नए नए जनपद का निर्माण होता है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि जो दसराज युद्ध है वो भरत कबीला जीत गया था। अब भरत कबीला मोस्ट पावरफुल कबीला हो गया था सभी आर्यंस में। अब भरत कबीला के जो नेक्स्ट बाद का इंपॉर्टेंट कबीला था, जो उनके बाद पावरफुल माना जाता था, वो था पुरु कबीला। भरत कबीला और पुरु कबीला दोनों आपस में मिल जाते हैं, इनके बीच में अब युद्ध होना बंद हो जाता है और ये एक महान राष्ट्र का निर्माण करते हैं जिनको इन्होंने नाम दिया था कुरु। जो महाभारत है वो इसी कुरु क्लैन के ऊपर लिखी गई है। कुरु क्लैन कैसे इमर्ज होता है और किस तरीके से आगे चल के जब पांडवास महाभारत का युद्ध जीत जाते हैं, बट आगे चल के वो भी राज नहीं कर पाते, ये सारी स्टोरी महाभारत में दी हुई है। कुरु क्लैन के तरह ही अलग-अलग और भी जनपद जो है वो उनका फॉर्मेशन धीरे-धीरे स्टार्ट हो गया। जैसे कि आप मैप में देख सकते हैं कि पांचाल और कोसल एंड विदेह, ये तीन आपको अलग-अलग दिख रहे होंगे। अगर ईस्टर्न यूपी, वेस्टर्न यूपी और बिहार की अगर हम लोग बात करें तो ये तीन जनपद पूरे यूपी और बिहार में फैले हुए थे। जो हमारा वेस्टर्न यूपी था उसके आसपास का इलाका पांचाल्स का था और जो ईस्टर्न यूपी है वो कोसल्स के पास था। इसी तरीके से जो बिहार का राज्य है वो पूरा विदेह कहलाता था। अब इस मैप से हमको ये पता चलता है, फर्स्ट मैप में अगर आप लोग देखें तो आर्यंस ने काफी नदियों पे अपना कब्जा किया हुआ था। आर्यंस ने अलग-अलग जनपद बना लिए थे हर एक नदी के किनारे, और नदी को मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्यंस भी मानने लगे थे। जिस तरीके से इंडस वैली में हम लोग देखते हैं कि नदियों के किनारे ही सारा का सारा बसेरा बनाया गया था, उसी तरीके से later vedic period में इंडस वैली की तरह ही आर्यंस नदियों के किनारे बसने लगे। इसके पहले early vedic period में आर्यंस कभी भी अपना बसेरा एक जगह नहीं बसाते थे, वो अलग-अलग जगह घूमते रहते थे और अलग-अलग जगह जाके संस्कृत सिखाने का और स्कूल चलाने का ये सब काम करते थे। प्लस राइटिंग से रिलेटेड जो भी चीजें हैं, एग्रीकल्चर अलग-अलग जगह जाके वो लोग करते थे। बट अब जनपद बनने के बाद आर्यंस हर एक जनपद का जो भी आर्यंस वहां पे इकट्ठा हो जाते थे, अलग-अलग जनपद बना के वो लोग रहते थे। तो काफी नदियों का जिक्र मिलता है। सप्त सिंधु की जो सात नदियां वो तो थी ही पहले से, उसके साथ साथ गंगा नदी, यमुना नदी, लूनी रिवर, दृषद्वती रिवर, इसी तरीके से चंबल रिवर, सदा नीरा जो कि गंडक नदी और नर्मदा नदी, इन सभी नदियों का जिक्र हमारे जो later vedic period के आर्यंस के टेस्टामेंट में हमको मिलता है। अब later vedic period में हम लोग को एक चीज और समझनी है, इसमें बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है बच्चों को। देखिए, जो नॉर्दर्न पार्ट था इंडिया का, ये कंप्लीटली आर्यंस के कब्जे में था। अब पूरे पार्ट को आर्यवर्त नहीं कहा जाता था। आर्यवर्त का जो क्षेत्र था वो पाकिस्तान का पूरा इलाका प्लस नॉर्दर्न पार्ट का नॉर्थ मोस्ट, मतलब अगर हम इस पूरे एरिया को तीन भाग में बांटें, सबसे ऊपर नॉर्दर्न मोस्ट, फिर मिडिल एरिया और फिर सबसे नीचे साउदर्न एरिया। साउथ में आपको दिखेगा कि विंध्य माउंटेन के नीचे आर्यंस नहीं गए थे। तो सबसे ऊपर जो एरिया था नॉर्दर्न एरिया, उसको कहा जाता था आर्यवर्त। जो बीच का एरिया था उसको कहते थे मध्य देश, और इसी तरीके से जो सबसे नीचे का एरिया था उसको कहा जाता था दक्षिण। तो दक्षिण पथ या दक्षिण, इस तरीके से तीन डिवीजन कर दिया गया था। और जो किंगडम्स अलग-अलग जो जनपद थे वो अलग-अलग पार्ट में आते थे। जैसे आर्यवर्त में जो किंगडम आते थे वो आर्यवर्त के जनपद थे, इसी तरह के मध्य देश के जनपद अलग थे और दक्षिण के जनपद अलग थे। अब नॉर्दर्न इंडिया का ही ये तीन डिवीजन था। चलिए अब हम लोग बात करते हैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर यानी कि राजनीतिक व्यवस्था later vedic period में कैसी थी। देखिए, भरत कबीला के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया। अब ये भरत कबीला जब दशराज युद्ध को जीत जाता है, उसके बाद जो नेक्स्ट पावरफुल लोग रहते हैं वो होते हैं पुरु। तो ये दो कबीले मिलके एक नए किंगडम का निर्माण करते हैं जिसका नाम है कुरु क्लैन। इसी के ऊपर महाभारत लिखी गई है और महाभारत से ही बहुत सारी चीजें पता चलती हैं, जैसे कि कुरु क्लैन का जो कैपिटल था वो था हस्तिनापुर, और पांडव लास्ट में राज नहीं कर पाए थे तो कुरु क्लैन खत्म हो गया था। ये सारी चीजें हम लोग को महाभारत से देखने को मिलती हैं। अब कुरु क्लैन ये कहाँ तक बसा हुआ था, अगर इसके बारे में हम लोग जानें तो पूरा जो क्षेत्र था उसका नाम था कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र की राजधानी हस्तिनापुर और कुरुक्षेत्र किंगडम का नाम है। अब कुरुक्षेत्र का जो एरिया था, जैसा वर्णन है महाभारत में, ये गंगा और यमुना के बीच का जो एरिया है, गंगा यमुना डोब, गंगा यमुना डोब रीजन के बीच में कुरुक्षेत्र फैला हुआ था और दिल्ली भी जो हमारे देश की कैपिटल है वो कुरु या कुरुक्षेत्र के अंदर ही आती थी। अब यहीं से राजनीतिक व्यवस्था later vedic period के हम लोग को देखने को मिलती है, जिसमें राजाओं को एरिया में राज करने का जो तरीका है वो शुरू होता है। इसके पहले राजा जन के ऊपर राज करते थे, कबीले के ऊपर राज करते थे, जो early vedic period में हम लोग ने देखा। अब सेम अगर इसी तरीके से आगे हम लोग बढ़े, later vedic period में अगर हम लोग 600 बीसी के आसपास आते हैं तो बहुत सारे किंगडम्स जैसे कि कोसल किंगडम, पांचाल किंगडम, अलग अलग टाइप के किंगडम, बहुत छोटे छोटे किंगडम जो पहले जनपद बने थे वो मिलके अब महाजनपद का निर्माण करने लगे। महाजनपद एक ऐसी एंटिटी होती थी जिसमें राजा बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाता था और उसके अलावा उस पूरे राज्य में किसी की भी नहीं सुनी जाती थी। कोई अगर इंसान, जैसे कि early vedic period में सभा और समिति का कॉन्सेप्ट था जिसमें राजा सभी लोगों की सुनते थे और उसी के अकॉर्डिंग रूल करते थे। बट later vedic period में जब लास्ट फेज में हम लोग आएंगे तो महाजनपद बनने तक राजा किसी की भी नहीं सुनता था और उसको अपनी प्रजा की बिल्कुल भी चिंता नहीं रहती थी। वो बिल्कुल पावरफुल होने के बाद सब कुछ भूल गए और इसीलिए आगे चल के जब हम लोग चाणक्य नीति में देखते हैं तो उसमें कॉन्सेप्ट लिखा गया है कि जो राजा अपने प्रजा की सेवा ना करे वो राजा नहीं है। राजा का मतलब होता है अपनी प्रजा की सेवा करना। तो महाजनपद से ये सारी चीजें शुरू हुई थी बनने के बाद, और आगे जब हम लोग किंगडम्स के बारे में पढ़ेंगे, मगध किंगडम से जब हम लोग स्टार्टिंग करेंगे तो ये सारी चीजें मैं आपको वहां पे बताऊंगा। अब ये देखना है आपको यहाँ पे कि महाजनपद में सभी चीजों को राजा भूल गए, सभा समिति विधाता सब कुछ भूल गए और किंग का जो पावर है बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो गया। राजाओं को इतना पावरफुल बना दिया गया, उनके लिए अलग-अलग टाइप के सेक्रीफाइस और यज्ञ किए जाते थे और इन चीजों का जो प्रचलन हो later vedic period से शुरू होता है। तो जो सबसे पहला टाइप का यज्ञ है वो है राजसूय यज्ञ। राजसूय यज्ञ तब कराते थे जब किसी भी राजा का राज अभिषेक करवाना होता था, तो ब्राह्मण यज्ञ करवा के उस राजा के लिए देवताओं से शक्तियां मांगते थे कि हमारे राजा को और पावरफुल बनाया जाए और हमारे राजा पे सब कृपा जो है देवताओं की बनी रहे। फिर इसी तरीके से एक होता था वाजपेय, इसमें रथ की रेस करवाई जाती थी। राजा अलग-अलग जो जनपद या महाजनपद के राजा थे उनके दो रथ तैयार करके दोनों को राजाओं की रेस करवा के जो रथ का घोड़ा पहले जीत जाएगा, जो घोड़ा आगे चलेगा, उस राजा की हुकूमत वहां पे हो जाएगी। सपोज किसी किंगडम पे किसी दो राजाओं के बीच में मतभेद है तो उसको बिना लड़ाई किए डायरेक्टली एक वाज पी करवा के, इसकी एक पूजा करवा के कि अगर ये घोड़ा आगे आपका निकल गया तो ईश्वर का कृपा मानी जाएगी कि आप पे इस क्षेत्र पे राज करने का अधिकार आपको ईश्वर ने दिया है। तो इस तरीके से यज्ञ करवा के बहुत सारे मुद्दों को सुलझाया भी जाता था और जिनका घोड़ा ज़्यादा तेज दौड़ता था उस राजा की वहां पे हुकूमत हो जाती थी। इसी तरीके से होता था अश्वमेध यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ में क्या करवाया जाता था, एक घोड़े को बांध दिया जाता था और उसके ऊपर फ्लैग लगा देते थे, अपने किंगडम का फ्लैग लगा देते थे कि ये हमारे किंगडम का घोड़ा है, अब ये जहां जहां तक जाएगा वहां वहां तक हमारी हुकूमत हो जाएगी। अब इसके लिए पूरी पूजा पाठ करवाई जाती थी ताकि दूसरे राजा या तो इसको रोक ना सके अगर वो भगवान से डरते हैं, और अगर वो इस किंगडम से भी डरते हैं तो उसको कभी नहीं रोकेंगे। अश्वमेध यज्ञ करवाने के लिए राजा को बहुत ही ज्यादा पावरफुल होना पड़ता था पहले से। चले पॉलिटिकल स्ट्रक्चर समझने के बाद अब हम लोग बात करेंगे वर्ण व्यवस्था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ण व्यवस्था के बारे में early vedic period में हम लोग ने समझा था कि ये कर्म के अकॉर्डिंग चार डिवीजन सोसाइटी के बनाए गए थे। जो सबसे कम लोग थे वो थे ब्राह्मण। जैसे कि आप इस ट्रायंगल में देख सकते हैं, जो आपको सबसे पहला ट्रायंगल दिख रहा है इसमें सबसे टॉप मोस्ट पे ब्राह्मण को रखा गया है, मतलब ये सबसे कम होते थे। फिर होते थे क्षत्रिय जो इनसे ज्यादा होते थे, फिर वैश्य और फिर शूद्र। बट कुछ लोगों ने इसको एक ऑर्डर ऑफ सोसाइटी मान लिया कि ब्राह्मण सबसे ऊपर है, क्योंकि उनको माना जाता है कि वो ब्रह्मा के मुख से जन्म लिए थे। क्षत्रियों ने कहा कि हम सेकंड नंबर पे हैं क्योंकि हम ब्रह्मा के भुजाओं से जन्म हमारा हुआ है, क्योंकि सर के जस्ट नीचे हाथ आता है। और वैश्य ने इसी तरह अपना थर्ड डिवीजन और शूद्रास को फोर्थ डिवीजन बना दिया गया। बट ऐसा early vedic period में कहीं भी नहीं लिखा था। पुरुष सूक्ति का जो रूल था उसमें यही लिखा था कि जब सभी लोग ब्रह्म से जन्म लिए हैं तो सब लोग एक समान है, क्योंकि सब लोग एक ही जगह से जन्म लिए हैं। अब इसमें ऊपर और नीचे जैसा कोई सिस्टम नहीं है। बट later vedic period में जब राजा और पावरफुल होते गए तो सोसाइटी में जो गलत चीजें थी वो धीरे धीरे बढ़ने लगी, और जो अलग-अलग वंश हैं वो अपने आप को ज्यादा पावरफुल बनाने के लिए या अपने आप को ज्यादा ऊपर साबित करने के लिए उसमें लग गए। अब जब राजाओं की नहीं सुनी जाती थी तो एक दूसरे के ऊपर ये वंश ही एक दूसरे के ऊपर हुकूमत चलाने की कोशिश करते थे। क्षत्रिय हमेशा यही कहते थे कि हमारा ही हमेशा राज्य रहेगा और वंश के अकॉर्डिंग ही राजा का बेटा राजा बनेगा। बट इसके पहले early vedic period में ऐसा नहीं था। जो भी मोस्ट पावरफुल ऐसा बैरियर था जो आपकी सुरक्षा कर सके वो खुद क्षत्रिय हो जाता था और उसको राजा बनाया जा सकता था। देखिए later vedic period को आयरन एज ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। सबसे पहला जो हमको आयरन की डिस्कवरी मिलती है वो later vedic period के स्टार्टिंग के साथ ही मिलती है। अगर इंडिया की कुछ साइट्स की हम लोग बात करें जिनको आयरन साइट्स कहा जाता है, तो जो सेंट्रल गंगा प्लेन है उत्तर प्रदेश का, और ईस्टर्न विंध्यास माउंटेन, मध्य प्रदेश और यूपी में विंध्यास माउंटेन श्रेणी है, उसमें जो ईस्टर्न साइड है जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वहां पे सेंट्रल गंगा प्लेन में, और इसी के साथ साथ कर्नाटका के धारवाड़ डिस्ट्रिक्ट में, और पाकिस्तान में अगर हम लोग देखें तो गांधार में और नागपुर में महूर झारी। अब आयरन की डिस्कवरी के साथ later vedic period मॉडर्न होने लगी। धीरे धीरे जो एग्रीकल्चर के लिए या फॉरेस्ट क्लियर करने के लिए जो टूल्स चाहिए थे आयरन्स को, वो उनको मिलने लगे। कुल्हाड़ी जैसे जो टूल्स हैं, जब तक आयरन की डिस्कवरी नहीं हुई थी, वुड को कट करना और फॉरेस्ट को क्लियर करना इतना आसान नहीं था। बट जब आयरन की डिस्कवरी हो गई तो फॉरेस्ट को क्लियर करना और अपने किंगडम्स को एक्सपेंड करना ये बहुत ही आसान हो गया। इसके साथ एग्रीकल्चर के लिए भी जो टूल चाहिए, कटिंग टूल्स, वो भी बनाना आसान हो गया। चलिए, आयरन की डिस्कवरी के साथ बहुत सारी चीज़ें एग्रीकल्चर में बदलने लगी। तो अब हम लोग एग्रीकल्चर कॉन्टेक्स्ट को देखेंगे, किस तरीके का agriculture context later Vedic period में देखने को मिलता है और खेती में कौन-कौन से ऐसे बदलाव आयरन के साथ हुए। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ जो कटिंग टूल्स हैं एग्रीकल्चर के लिए, वो सभी आयरन्स के बनाए जाने लगे। जैसे जो लास्ट हमने पेज पढ़ा उसमें आप देख सकते हैं कि आपको काफ़ी कटिंग टूल्स मिल जाएंगे सेकंड इमेज में। ये सभी एग्रीकल्चर टूल्स हैं। अब इनकी मदद से एग्रीकल्चर किया जाता था। बट एक जो पॉइंट यहाँ पे निकल के आती है प्लोइंग के बारे में, खेतों की जुताई। खेतों की जुताई के लिए आयरन का इस्तेमाल नहीं करते थे। जो later vedic period में खेतों की जुताई की जाती थी वो अभी भी वुडन प्लो से की जाती थी। और अगर रिलीजियस टेक्स्ट की हम लोग बात करें या हम लोग रामायण में जो चीज़ें 950 बीसी में ही लिखी गई हैं, उस वक्त भी जो चीज़ें लिखी गई हैं वो वुडन प्लो के द्वारा ही अलग-अलग चीज़ें दिखाए गए हैं रामायण में या महाभारत में अगर हम लोग देखें तो इस तरीके की चीज़ें दिखाई गई हैं। जैसे जो किंग जनक है, जो सीता जी के पिता हैं, उनको भी वुडन प्लो के द्वारा खेती करते हुए दिखाया गया है रामायण में। और बलराम जो कि कृष्ण जी के बड़े भाई हैं, उनका एक हथियार है हल, वो भी वुडन दिखाया गया है। अब देखिए यहाँ पे एक कंट्रोवर्सी देखने को मिलती है हमको religious text Ramayana and Mahabharata में। किंग जनक या बलराम की अगर हम लोग बात करें तो हमको वो प्लोइंग करते हुए दिखते हैं। बट later vedic period के जो टेस्टामेंट है जैसे कि सामवेद, उसमें ये दिखाया गया है कि ब्राह्मण से क्षत्रिय प्लोइंग नहीं कर सकते थे, यानी कि अब उनको प्लोइंग करना मना कर दिया गया था और वो प्लोइंग नहीं करते थे। प्लस जो वैश्य कुल के लोग थे, अब सिर्फ वही एग्रीकल्चर या प्लोइंग का काम करते थे और जो क्षत्रिय थे उनके साथ ये भी कंट्रोवर्सी दिखाई गई है कि जो बैल थे वैश्य के, उनको क्षत्रिय सेक्रीफाइस के लिए इस्तेमाल करते थे। जो वैश्य के बैल जिनसे प्लोइंग की जाती थी, अब वो सेक्रीफाइसेस के लिए इस्तेमाल होने लगे, जिसके वजह से वैश्य लोग को बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती थी। और इसके वजह से एग्रीकल्चर का कॉन्सेप्ट जो है, ये कॉन्टेक्स्ट अगर हम लोग देखें तो ये वंश के अकॉर्डिंग बढ़ता गया। अब एग्रीकल्चर वैसा नहीं है जैसा early vedic period हम लोग देखते हैं कि जो आर्यंस है वो सिर्फ एग्रीकल्चर करते हैं और गाय को बहुत ही ज़्यादा महत्व देते हैं, और कोई भी गाय का ना आ, कभी भी सेक्रीफाइस दिया जाता है ना कुछ किया जाता है, और मिल्क वगैरह जो है गाय से मिलता है, इन सभी चीज़ों को बहुत ही पूजनीय माना जाता है। बट later vedic period में इस तरह की चीज़ें सेक्रीफाइसेस में बदल गई और अब एनिमल्स का जो सेक्रीफाइस है वो कॉमन होने लगा। तो इस वजह से एग्रीकल्चर में बहुत ही ज़्यादा बदलाव हो गया, इसीलिए प्रोडक्शन में भी बहुत ज़्यादा कमी आती थी। तो अगर अर्ली वैदिक और later vedic period में हम लोग बात करें तो ज़्यादा प्रोडक्शन early vedic period में होता था, बट जो मॉडर्न तरीका था वो later vedic period में देखने को मिलता है, क्योंकि आयरन की डिस्कवरी यहाँ पे हो चुकी थी। अब राइस और वीट चीफ क्रॉप था, सबसे ज़्यादा राइस और वीट ही खाया जाता था, इसलिए सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी राइस और वीट का ही होता था, और बार्ले का भी बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता था। इसके साथ साथ एक चीज़ आप लोग और ध्यान रखिए कि जो राइस है उसका जो संस्कृत नेम है, जो आपको याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है वृथि। पेंटेड ग्रेवेयर कल्चर, देखिए पेंटेड ग्रेवेयर कल्चर सबसे लास्ट टॉपिक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आयरन एज और painted greyware culture later Vedic period के ही दो नाम हैं। अब क्योंकि आयरन की डिस्कवरी later vedic period में हुई थी, इसलिए उसको आयरन एज ऑफ इंडिया कहा जाता है। इसी तरीके से जो पेंटेड ग्रे यानी कि ग्रे पेंटिंग से पॉट्स को रंगा जाता था, इसकी भी जो डिस्कवरी या इसकी ओरिजिन है वो later vedic period से हुई थी। तो इसीलिए जो मिट्टी के बर्तन हमको later vedic period के दिखाई देते हैं वो सभी ग्रे पेंटिंग से रंगे हुए हैं। आप सभी इमेजेस में देख सकते हैं, सभी जो आपको मिट्टी की चीजें दिखाई दे रही है उनकी पेंटिंग कितनी अच्छे तरीके से की गई है और ग्रे कलर से रंगा गया है। इसी को कहते हैं पेंटेड ग्रेवेयर कल्चर। और इसी की तरह एक रेड वेयर कल्चर इजिप्ट से शुरू हुआ था, जिसके आपको आज के समय में मैक्सिमम पॉट्स रेड कलर से रंगे हुए दिखते हैं। बट जो इंडियन आर्टिस्ट आज के समय में अगर कोई मिट्टी के बर्तन बनाएंगे तो वो ग्रे पेंटिंग से ही रंगते हैं। उन सभी को ये बातें अच्छे से पता रहती हैं कि ग्रे वेयर कल्चर का जो ओरिजिन है वो इंडिया से हुआ है। इस टॉपिक के साथ आज का लेक्चर हम लोग खत्म करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग later vedic period को खत्म कर देंगे और वहाँ पे जो भी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा वहाँ से भी आपको एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो अब हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching today's video. जय हिंद।